जितने भी SSC CGL, SSC Steno या SSC CHSL, MTS में स्टूडेंट सेलेक्ट होते हैं, फाइनली ज्वाइनिंग के टाइम में उनको अटेस्टेशन फॉर्म फिल करना होता है, चाहे वो आप किसी भी मिनिस्ट्री में सेलेक्ट हो या किसी भी डिपार्टमेंट में सेलेक्ट हो। और साथ ही Character Certificate का जो प्रोफार्मा रहता है वो भी आपका दिया रहता है। तो यहाँ पर मैं आपको बताऊँगा कि किस तरीके से आपको अटेस्टेशन फॉर्म फिल करना है। बहुत से ऐसे स्टूडेंट हैं जिनको कहीं ना कहीं कई सारी प्रॉब्लम्स होती है। तो ऑलरेडी यहाँ पे कुछ वार्निंग वगैरह लिखी हुई है, लेकिन यहाँ पर मैं आपको मेन मेन बेसिक बेसिक चीज़ें मैं आपको बताऊंगा। यहाँ पे सबसे पहली चीज़, फटाफट से अपना फोटो जो है चपका दीजिए। उसके बाद फटाफट से जो भी चीज़ें आपको भरनी है वो आपको ब्लैक पेन से भरनी है और कैपिटल लेटर्स में आपको भरनी है। तो यहाँ पे अपना सरनेम सबसे पहले लिखेंगे जो पीछे लगाया जाता है, फिर यहाँ पे आपका फर्स्ट नेम लिखेंगे, ठीक है। अगर मिडिल नेम कोई लगाता है तो यहाँ पे आपका सरनेम रहेगा, तो उस नेम में आपका मिडिल नेम भी आपका आ जाएगा। जैसे राम प्रकाश है तो राम प्रकाश आपका हो जाएगा और यहाँ पे आपका शर्मा हो जाएगा, ठीक है। और नीचे आप अगर आप आ जाओ तो यहाँ पे आपको प्रेजेंट एड्रेस, जो आपका प्रेजेंट एड्रेस है वो आपको लिखना है और यहाँ पे आपको लिखना है होम एड्रेस, ठीक है। दोनों चीज़ें ध्यान रखें, प्रेजेंट मतलब जहाँ रह रहे हो और होम जो परमानेंट एड्रेस आपका है, ठीक है। फिर यहाँ पे आपको अपना आधार नंबर आपका लिखना है, ये भी आपका ऑप्शनल है। पैन नंबर लिखना है, फिर nationality Indian, date of birth लिखनी है यहाँ पे। साथ ही प्रेजेंट एज मतलब अभी तक की एज क्या है वो आपको मेंशन करनी है। एज एट मेट्रिकुलेशन टेंथ जब किया था तब आपकी एज क्या थी। फिर यहाँ पे आपका आ गया place of birth, district and state which situated. तो आपको आपको प्लेस ऑफ बर्थ कहाँ पैदा हुए थे, डिस्ट्रिक्ट आप कौन सा है, ठीक है, और स्टेट जहाँ पर आप रह रहे हो, ठीक है। फिर आपका डिस्ट्रिक्ट एंड स्टेट जहाँ से आप बिलोंग करते हैं वो आपको लिखना है। फिर जहाँ से आपके पापा बिलोंग करते हैं वो आपको लिखना है। फिर आपका अपना रिलीजन लिखना है। फिर आपको हिंदी यहाँ पे नाइन्थ के ए में रिलीजन यहाँ से लिखोगे, फिर नाइन्थ के बी में लिखना है भाई एस सी एस टी या ओ बी सी कैटेगरी से बिलोंग करते हो तो लिखोगे। ई डब्ल्यू एस के इसमें मेंशन नहीं है। फिर यहाँ पे लिखा हुआ है कि बहुत से ऐसे स्टूडेंट्स को यहाँ पे डाउट होता है, तो भैया अगर पिछले पाँच सालों में, साफ साफ लिखा हुआ है कि पिछले पाँच सालों में आप अगर एक साल से ज़्यादा कहीं पर भी रहे हो तो उसको उसकी जो एंट्री है वो यहाँ पे आपका रहेगी, ठीक है। तो यहाँ पे फ्रॉम से टू में मतलब यहाँ पे डेट रहेगी फ्रॉम से टू में, ठीक है। और यहाँ पे भरना कैसे, ऊपर आपका नंबर हो जाएगा जैसे ट्वेंटी थ्री, क्योंकि गैप का मैं ट्वेंटी थ्री अगस्त हो गया, ठीक है, टू थाउजेंड नाइनटीन, इस तरीके से फ्रॉम वाले में भरना है, टू वाले में तो आ ही जाएगा, ठीक है। फिर आपको इसमें क्या है, रेसिडेंशियल एड्रेस आपका फुल भरना है, ठीक है, डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर वगैरह भरना है। अब डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर क्या भरना है, जैसे मान लो कि आपका जो एस पी ऑफिस है, डी एम ऑफिस है, वही आपका जो है वो मेन डिस्ट्रिक्ट का जो हेडक्वार्टर है वो आप सभी का रहेगा। बात समझ में आ गई। अब इसके बाद आप देख लोगे तो यहाँ पे आपको दिया गया है आपका फादर्स की पूरी डिटेल्स, आपकी मतलब फैमिली की डिटेल्स डालनी, फादर का name, nationality, place of birth, occupation, present postal address, permanent home, ठीक है। मदर का भी आपको इस तरीके से भरना है, स्पाउस मतलब आपकी वाइफ वगैरह, वाइफ का, ठीक है, ब्रदर आपका मतलब भाई वगैरह अगर आपसे छोटे या बड़े उनकी भी डिटेल भरनी है, सिस्टर की छोटी या बड़े उनकी भी डिटेल यहाँ पे आपको भरनी। एक चीज़ ध्यान रखना, ये चीज़ें आपसे क्यों भराई जाती है पता है आपको, कुछ स्टूडेंट्स को नहीं पता होगी, तो ये इस वजह से कि भाई आप, आपके ऊपर कौन-कौन डिपेंडेंट है, ठीक है, इस वजह से आपकी भराई जाती है कि इन केस आप जब फॉर्म फिल करोगे अपनी, अपनी एम्प्लॉई आईडी का, तो एम्प्लॉई आईडी का फॉर्म फिल करने में वहाँ पे आपको शो करना होता है कि आपके ऊपर कौन-कौन डिपेंडेंट है, कौन-कौन नहीं है, ठीक है। उसी को ही आगे आपका मेडिकल वगैरह के बेनिफिट्स आप सभी को मिलते हैं। तो यहाँ पे आपको अगर देखें फॉरेन कंट्री में अगर कोई बेटा वगैरह पढ़ रहा है तो भैया यहाँ पे नो करना है, यहाँ पे फॉरेन कंट्री के सामने नो करना है और यहाँ पे डैश डैश कर देना। कोई भी कॉलम आपको ब्लैंक नहीं छोड़ना है, सबको आपको डैश डैश करना है अगर उसमें कोई भी डिटेल आपने नहीं भरी है। बात समझ में आ गई। इसके बाद थर्टी नंबर कॉलम में अगर हम फटाफट से जाएंगे तो थर्टी नंबर कॉलम में जैसा कि आप देख रहे हो तो यहाँ पे आपको एजुकेशनल क्वालिफिकेशन आपको लिखनी है, वो भी कब से लिखनी है, फिफ्टीन ईयर, जब से पंद्रह साल की एज आपने वो करी है उसके बाद से आपको अपनी जो डिटेल्स है वो यहाँ पे आपको लिखनी है। आपका ट्वेल्थ जब हुआ, ग्रेजुएशन हुआ या कोई डिप्लोमा वगैरह सर्टिफिकेट किया, सारी चीज़ें यहाँ पे आप सभी को मेंशन करनी है। फिर नेक्स्ट आ जाओ तो यहाँ पे लिखा गया फोर्टीन के में कि भैया अगर आप कहीं पे सेंट्रल गवर्नमेंट या स्टेट गवर्नमेंट, सेमी गवर्नमेंट में या किसी गवर्नमेंट बॉडी में अगर आप अपॉइंट ऑलरेडी हो तो यहाँ पे उसकी डिटेल आपको लिखनी है कि भैया किस पीरियड से किस पीरियड के बीच में थे, क्या डिजिग्नेशन था, name and address of the employer क्या था और क्यों लीव कर रहे हो उसका, ठीक है, मतलब वो पिछली जॉब क्यों लीव कर रहे हो। फिर फोर्टीन के बी में आप देख सकते हो तो यहाँ पे आपको पूरा लिखा गया कि भाई प्रीवियस एम्प्लॉयर जो government of India, state government या अंडरटेकिंग या कोई भी अगर आप हो तो यहाँ पे क्या है कि अगर आपने सर्विस लेफ्ट की गई है, ठीक, एक मंथ नोटिस के अंदर ये पूरा दिया गया है तो यहाँ पे पूरा आपको डिटेल आपको एक बार पढ़ लेना, तो उसी हिसाब से आपको यहाँ पे नो फिल करना है, ठीक है। और फिर आपका फिफ्टीन के आई में आपको समय no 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 करना है। इसके बाद आपका अगर आपको यहाँ पे है तो यहाँ पे आपको नॉट अप्लीकेबल करना है, क्यों, क्योंकि ऊपर वाले में नो, सब में नो किया है तो यहाँ पे नॉट अप्लीकेबल होएगा ही नहीं। फिर आप देखना है, फिर आपका यहाँ लिखा हुआ है सिक्सटीन में, तो सिक्सटीन में आपको दो परसेंट के नाम लिखने हैं। तो भैया बिल्कुल भी घबराने की ज़रूरत नहीं है, किसी के भी अपने मोहल्ले में आस पड़ोस में किन्हीं के भी दो लोगों के नाम वो कर लेना। और कोई भी ऐसा नहीं होता है, कई लोग सोचते हैं कि यार उनसे वेरिफिकेशन होता है, ऐसा कुछ भी नहीं होता है। वेरिफिकेशन के लिए पुलिस वाले आते हैं, फिर एल आई ओ वाले आते हैं, ठीक है, लोकल इंटेलिजेंस वाले, और उनमें क्या होता है ज़्यादा कुछ नहीं है, वो आएंगे और आस पड़ोस से किसी से भी वो एक, एक बस लोगों के सिग्नेचर करने होते हैं, ठीक है, बाकी और कुछ नहीं होता है। ज़रूरी नहीं कि इन्हीं से ही कराओ, किसी से भी उस टाइम पर करा सकते हो, ठीक है, ध्यान रखना। यहाँ पे आपको सिग्नेचर करनी होती है, डेट और प्लेस लिखना होता है। फिर फटाफट से हम नीचे आ जाते हैं तो यहाँ पे आपको दिया गया Character Certificate, तो Character Certificate में यहाँ पे अपना नाम, फिर पिता का नाम, फिर कितने साल से जानते हैं, ये जो है ये आपका कॉलम ऑफिसर ही भरेगा, ठीक है। फिर यहाँ आप देख सकते हो यहाँ पे गेस्टेड ऑफिसर के सिग्नेचर होंगे, डेजिग्नेशन लिखा जाएगा। फिर नीचे आओगे तो यहाँ पे आपको एसडीएम या एसीएम या डीएम से आपको फिल कराना होगा, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको जो Character Certificate की है ये सारी चीज़ें आपको ले जानी होती हैं। I think मेरे हिसाब से मैंने सारी चीज़ें आपकी कवर कर दी हैं। बाकी अगर कोई भी डाउट हो आप कमेंट सेक्शन में लिख के पूछ सकते हैं, इंस्टाग्राम पर Sarkari Naukri Vale Baba टाइप करके पूछ सकते हैं, नहीं हो तो आप टेलीग्राम ग्रुप में ज्वाइन करो बाकी सारी अपडेट्स के लिए।